हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। तो जैसा कि आपको इस समय दिखाई दे रहा है एक mechanism, और ये mechanism है शायद ई पिन, ई पिन कंपनी का है ये। इसमें देखो आप, अगर ये नाम आपको दिखाई दे रहा हो कि ये कौन सी कंपनी का है, ई पिन, शायद ये ई पिन का है। अभी शायद फोकस हो रहा है, हाँ, ई पिन कंपनी का है ये mechanism. तो खैर जिस भी कंपनी का हो वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये मुझे मिला एक पुरानी दुकान से, मतलब वो दुकान वाले पहले काम करते थे ये एम्पलीफायर का और ये कैसेट deck player रिपेयर करने का। तो वहाँ पे मैंने पूछा कि कोई mechanism हो या मतलब mechanism का कोई पार्ट वगैरह अगर आपके पास है तो आप मुझे दिखाइए। तो उन्होंने एक mechanism दिया मुझे और mechanism ये मैंने ले लिया। लेकिन मैं यहाँ पर इस video को बनाने का जो मेन पर्पज़ है वो ये है कि अगर आपको किसी दुकान से mechanism मिलता है ऐसे, तो आप ये कैसे चेक करेंगे कि हाँ ये mechanism काम करेगा या नहीं करेगा। तो देखो, जैसे कि आपको पलट के दिखाई दे रही होगी, इसके अंदर belt तो अभी है नहीं, belt मतलब लगी हुई थी इसमें लेकिन वो टूट गई थी तो मैंने फेंक दी निकाल के, और belt तो इसके अंदर है नहीं, ठीक है। motor मैंने चेक कर ली है तो motor काम कर रही है फर्स्ट क्लास, ठीक है। motor मैंने काम, motor काम कर रही है, motor में कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जो इसके फंक्शंस हैं, जैसे कि ये है, ये प्ले वाला बटन है, है ना, तीसरे नंबर का ये प्ले वाला बटन है। तो आप देखेंगे कि इस टाइप के mechanism में जो ये इसका ये बड़ा वाला फ्लाई व्हील है, ये वाला, ये वाला फ्लाई व्हील जो है ये पिंच रोलर को घुमाएगा, इस वाले को, ये जो है। तो आप यहाँ से इसको घुमा कर के अगर आपको दिखे इसमें, वैसे शायद नहीं दिख रहा होगा, लेकिन अगर आप जब आप इसको घुमाएंगे पीछे से अपनी उंगली से, तो यहाँ पे आपको ये दिखाई देगा घूमता हुआ। इसमें शायद आपको ना दिखाई दे, लेकिन ये घूमेगा। तो इस चीज़ से तो ये चीज़ चेक कर सकते हैं आप। और ये बटन दबा के देख लो पहले, हाँ ये पूरा दब रहा है, ठीक है, स्टॉप भी हो रहा है, ये, ये भी दब रहा है, ये होगा मेरे ख्याल से फॉरवर्ड होगा यहाँ, ये रिवर्स होगा, ये भी दब रहा है, ये रिकॉर्डिंग वाला होगा, ये पॉज है ही, और ये स्टॉप का है। स्टॉप बटन दबाने के बाद ये इसकी विंडो बाहर आ रही है और सॉफ्ट इजेक्ट होगा इसके अंदर, तो ये धीरे धीरे बाहर आ रही है।
अच्छा, अब यह तो हमने चेक कर लिया कि हाँ प्ले वाला काम हो रहा है, यानी रोलर आपका मूव कर रहा है। अब इसके पीछे ये देखो, ये जो छोटा सा व्हील है ना ये, क्योंकि जो motor के साथ ये बेल्ट अटैच होती है तो motor अपने साथ साथ इसको भी घुमाएगी और इसको भी घुमाएगी। तो ये जो घुमा, इसने तो आपका जो नीचे का पिंच रोलर है उसको घुमा दिया, और ये जो है ये काम करेगा रिवाइंड और फॉरवर्ड के लिए। कैसे करेगा देखो, अब मैंने फॉरवर्ड वाला बटन दबाया और इस वाले को घुमाऊंगा मैं, इस वाले को अपनी उंगली से घुमाऊंगा तो देखेंगे आप कि ये स्टार्ट कर दिया है इसने फॉरवर्ड होना, यानी कि इसने घूमना स्टार्ट कर दिया। अब यही रोलर, मतलब ये जो व्हील है पीछे वाला, और इसको भी काम करेगा ऐसे ही। देखो ये रिवर्स भी हो रहा है। तो अगर आपको किसी दुकान से ऐसा कोई mechanism मिलता है तो अगर वो motor चला के ना भी दिखाए तो motor चलो कोई बात नहीं, चेक हो जाएगी। motor तो है कोई दिक्कत नहीं है, motor तो मिल ही जाएगी, अगर एक बार को ख़राब भी है तो भी कोई बात नहीं। लेकिन मेन चीज़ ये है कि जो mechanism है इसके सब फंक्शन ठीक तरीके से काम करने चाहिए, नहीं तो फिर ये mechanism बेकार हो जाएगा। तो ये है और ये है, इन दोनों को आप अपने हाथ से घुमा करके देख सकते हैं। और वहाँ पर जब आप हाथ से घुमाएंगे इसको तो ये वाला रिवर्स और फॉरवर्ड इन दोनों पुलियों को घुमा देगा। देखो जैसे कि ये घुमा देगा, है ना, ये घुमा रहा है, और अब ये रिवाइंड वाला घुमा रहा है। ये नीचे वाला उसको घुमा देगा, जो आपका नीचे का ये रोलर है ये इसको घुमा देगा। तो इतना चेक कर लिया आपने, मतलब आपका mechanism काम करने के लिए बिल्कुल ओके है। अब इसको करो साइड में, और ये देखो आप, ये जो है ये एक आपको दिखाई दे रहा होगा फ्लाई व्हील। तो ये फ्लाई व्हील मेरे पास पड़ा हुआ था पहले ही, कोई मैकेनिकल ख़राब हो गया होगा तो उसमें से मैंने निकाल करके ये रख लिया था, ये सोचकर कि कभी भविष्य में काम दे जाएगा, और वो आज काम दे ही रहा है, मतलब दे ही देगा, मतलब क्योंकि इसका जो ये है ये शायद एक जगह से, मतलब इसके ऊपर ये है तो वैसे लोहे का इसके अंदर, लेकिन इसके ऊपर ये प्लास्टिक का केस लगा हुआ था, तो ये एक जगह से चटका हुआ है, यहाँ से ये दिखाई दे रहा होगा आपको, ये, ये चटका हुआ है। तो मैं वैसे पहले तो मैं कोशिश करूँगा कि यही ठीक हो जाए, यही वाला फ्लाई व्हील काम कर जाए, तो बेल्ट लगा करके और फिर मैं इसको देखता हूँ। अगर ये नहीं काम किया किसी वजह से तो उस केस में मेरे पास ये दूसरा फ्लाई व्हील है, और ये मुझे पता था कि मेरे पास फ्लाई व्हील है एक, तभी मैंने ये mechanism लिया भी है, क्योंकि कोई ना कोई पार्ट कहीं ना कहीं यूज़ हो ही जाता है। तो ये तो रहा फ्लाई व्हील, ठीक, ये मेरे पास पहले से पड़ा हुआ था, ये इसमें काम आ जाएगा अगर इन ये इसका फ्लाई व्हील काम नहीं करेगा तो।
ये बेल्ट देख रहे हो आप चौड़ी वाली, ये भी किसी mechanism की है, लेकिन ये बेल्ट इसके हिसाब से बड़ी है तो ये तो काम नहीं करेगी। ये है एक दूसरी बेल्ट, ये काम कर जाएगी, मुझे लगता है पूरी उम्मीद से कि ये काम कर जाएगी। उसके बाद ये है मेरे पास कुछ नॉब, ये ये इसमें मैं लगा दूंगा आराम से। और ये जो है अभी जो थोड़ा सा आपको गंदा दिखाई दे रहा है, ये इसी वजह से दिखाई दे रहा है क्योंकि मैंने अभी इसकी सफाई नहीं करी थी। ये जिस हालत में मुझे मिला था मैं उसी हालत में आपको दिखाना चाह रहा था कि देखो ये इस तरीके से आपको मिल जाएगा। अब मैं इसको साफ़ करने के बाद इसमें ये नोब लगा दूंगा, ये बेल्ट भी लगाऊंगा और फिर इसकी motor में हम सप्लाई भी देंगे और चेक कर लेंगे कि ये बढ़िया काम करता है या नहीं। अच्छा हाँ, एक चीज़ और, जो इसका ये हेड है, ये वाला हेड, ये मुझे लगता है कि ये स्टीरियो हेड है, लेकिन मुझे एक डाउट ये होता है कि स्टीरियो हेड में तो तीन वायर्स होती हैं, एक ये हो गई ग्राउंड वाली आपकी मोटी वाली, और ये हो गया, एक होता है एल चैनल और एक होता है आर चैनल, यानी कि एक लेफ़्ट का चैनल एक राइट का चैनल। तो इसकी जो हेड की वायर है इसमें है सिर्फ दो ही वायर, एक ये है ग्राउंड वाली और एक ये है ये, मतलब तो ये हेड इसके हिसाब से तो मोनो होना चाहिए था, लेकिन ये हेड स्टीरियो हेड लग रहा है मुझे तो, और ये हेड है भी स्टीरियो, अगर आपको दिख रहा हो इसमें तो ये स्टीरियो हेड है। तो इन्होंने क्या कर रखा है कि मेरे ख्याल से एल और आर वाले दोनों पॉइंट को आपस में शॉर्ट कर रखा है। खैर इसके बारे में मैं ज़्यादा कुछ तो कह नहीं सकता, लेकिन मैं पहले इसको सप्लाई देने के बाद, और एक मेरे पास एक बी पी एल का cassette player है, उसका mechanism ख़राब हुआ पड़ा है, तो उस cassette player के साथ मैं इसको अटैच करूँगा और फिर मैं इसको यूज़ करूँगा और चलाकर देखूँगा। बस इतना ज़रूर है कि ये mechanism से मुझे एक फ़ायदा ये हो गया क्योंकि मैं कुछ समय बाद प्री एम्पलीफायर सर्किट बनाने के मूड में हूँ और उसके लिए मैंने कुछ आईसी कुछ दुकानों से ली भी हैं, मतलब जो वही पुरानी इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकानों से। तो मैं उसकी आईसी का यूज़ करने के बाद और वो उसका सर्किट डायग्राम नेट पर देखने के बाद प्री एम्पलीफायर सर्किट बनाने के मूड में हूँ मैं। तो उस चीज़ को अब वो प्री एम्पलीफायर सर्किट सही बना है या नहीं बना है उसके लिए एक mechanism की आवश्यकता होती ही है, तो इस काम के लिए ये परफेक्ट रहेगा। तो ये तो रहा वो mechanism. तो अब मैं हाँ एक चीज़ और बताऊँ आपको कि मैं किसी दूसरे शहर गया था, तो मैंने mechanism मतलब हेड, motor या फिर कैसेट्स वगैरह। कई दुकानों पे मैंने पता करी और दस पंद्रह दुकानों पे मालूम किया, क्योंकि वो एक छोटा सा कस्बा था तो ज़्यादा दुकानें वहाँ पे थी नहीं इलेक्ट्रॉनिक्स की, दस पंद्रह ही थी। और उन दस पंद्रह में से मैंने सब पे ही पूछा तो बारह तेरह लोगों ने मना ही कर दिया, बोले नहीं नहीं। फिर मैंने उनसे एक चीज़ और पूछी, मैंने कि आप ये बताइए कि कहीं और भी कुछ मिल सकता है या आपकी जानकारी में किसी के पास हो। तो किसी दुकानदार ने मुझे बताया कि हाँ एक दुकान है, वहाँ पे हो सकता है। तो मैं वहीं गया उस दुकान को पूछते हुए, तो वहाँ से मुझे ये मैकेनिकल मिल गया। तो आप भी ऐसे ही ट्राई कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। और आप जाहिर सी बात है नाइन्टी फाइव परसेंट आपको मतलब मना ही होगा कि नहीं भाई ये नहीं मिलेगा, ये तो बहुत पुराना हो गया, आप कहाँ मिलता है। लेकिन किसी किसी के पास पड़ा हुआ हो सकता है। तो हिम्मत ना हारें और कोशिश करें कि किसी के पास मिल ही जाए अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो। ठीक है दोस्तों, तो अब इसके बाद जो नेक्स्ट video है उसमें हम बताएंगे आपको कि किस तरीके से मैंने इसको अरेंजमेंट कर दिया है अपने के बी पी एल के cassette player के साथ, और उसमें मैं इसको चला करके भी दिखाने वाला हूँ और इसकी टेस्टिंग video भी बनाएंगे वो नेक्स्ट video में। तब तक के लिए गुड बाय।